आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने रेडमी या फिर किसी एंड्रॉयड फ़ोन में वाईफाई कनेक्ट कर रहे हैं तो आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है, could not connect try again. तो ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करें, कैसे ठीक करें, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए सबसे पहले जो वाईफाई या फिर हॉटस्पॉट आप कनेक्ट कर रहे हैं आपको चेक करना है। अगर आप उसका पासवर्ड यहाँ पर गलत एंटर कर रहे हैं तो आपको ये प्रॉब्लम आएगी। तो एक बार पासवर्ड ज़रूर चेक कर लीजिए। अगर आपका पासवर्ड सही है उसके बाद भी इस टाइप की प्रॉब्लम आती है, कनेक्ट नहीं होता है, ये एरर आ जाता है, तो इसे ठीक करने के लिए अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग्स में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करिए और एक ऑप्शन यहाँ पर आएगा कनेक्शन एंड शेयरिंग, इस पर क्लिक करिए। अब उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके आपको एक ऑप्शन मिलेगा reset wifi mobile network and Bluetooth, इस पर क्लिक करिए। अब उसके बाद आपको नीचे मिलेगा रीसेट सेटिंग्स का ऑप्शन, इस पर क्लिक कर दीजिए, अपने फ़ोन का लॉक एंटर करिए। अब उसके बाद ओके कर दीजिए। ये करने से आपका कोई डेटा डिलीट नहीं होगा, ओनली आपकी नेटवर्क सेटिंग्स रीसेट होगी। अब इस प्रोसेस को करने के बाद अपने फ़ोन को बंद करके चालू कर लीजिए। उसके बाद आप चेक कर सकते हैं, फिर से वाईफाई को कनेक्ट करके आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। यहाँ पर हम कनेक्ट कर लेते हैं, तो कनेक्ट पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं वाईफाई कनेक्ट हो चुका है। तो इस टाइप से ये प्रॉब्लम आप सॉल्व कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।